नमस्कार, आप देख रहे हैं Indian Prime News और मैं आपके साथ विजय यादव। तो चलते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
कानपुर में धर्म परिवर्तन का पाठ पढ़ाने वाले वरिष्ठ आईएएस इफ्तिखारूउद्दीन की बर्खास्तगी को लेकर आज अखिल भारतीय मठ मंदिर समिति के द्वारा डीसीपी कार्यालय पहुंचकर ज्ञापन देकर मांग की है कि तत्कालीन मंडलायुक्त कानपुर मंडल इफ्तिखारूउद्दीन के निलंबन को लेकर आज डीसीपी कार्यालय में ज्ञापन दिया गया। संगठन की मांग की है कि उनके ऊपर एसआईटी टीम तो जांच करेगी, उसके पहले इनको बर्खास्त किया जाए ताकि भविष्य में इस तरीके से कोई भी देश को बंटवारे का पाठ ना पढ़ा सके। इसी को लेकर आज संगठन के लोग डीसीपी कार्यालय पहुंचे हैं। इसके पहले ही अखिल भारतीय मठ मंदिर के द्वारा इस मुद्दे को वीडियो दिखाकर सरकार के सामने लाया गया था और लगातार अखिल भारतीय मंदिर संगठन इस मुद्दे को आगे से आगे उठाता रहेगा।
आज ये डीसीपी साउथ कार्यालय में किस लिए आई हैं आप लोग?
मैं अखिल भारतीय मठ मंदिर समन्वय समिति की तरफ से कानपुर दक्षिण की अध्यक्ष ये मांग लेकर आई हूँ कि इफ्तिखारूउद्दीन जो कि मंडला आयुक्त रहे कानपुर में, उन्होंने अपने सरकारी बंगले में प्रशासनिक पद पर रहते हुए धर्मांतरण कराने का जघन्य अपराध किया है। तो हम माननीय मुख्यमंत्री जी को ये ज्ञापन सौंपने आए हैं डीएसपी ऑफिस की, वो यहाँ पर उनको जांच कराने का आदेश बाद में दें, पहले उन्हें निलंबित करें, फिर उनकी जांच कराई जाए। ये हमारी मांग है।